दोस्तों, इसे पहचान रहे हैं आप लोग, ये क्या चीज है? अपना passport है यार। मैं भी क्या बात कर रहा हूं भाई, इसे कौन नहीं पहचानेगा कि ये passport है। दोस्तों, मुद्दे की बात करते हैं। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि इस passport को, ये मेरा खुद का passport है और इसे मैंने कितने दिनों में बनाया, ये अभी मुझे कल ही मिला है। टोटल इसे बनने में कितने दिन लगे, कितना पैसा लगा और आप लोग घर बैठे-बैठे किस तरीके से अपना passport बना पाएंगे जैसे हमने बनाया है। टोटल सब कुछ दोस्तों स्टेप बाय स्टेप पूरा बताने वाले हैं। आप लोग बिना स्किप किए वीडियो को पूरा कंप्लीट देखिएगा, क्योंकि इस वीडियो में एक एक टॉपिक के बारे में हम बात करेंगे जिससे आपका पूरा डाउट क्लियर हो जाएगा। आपको किसी भी जनसेवा केंद्र पे नहीं जाना है, किसी एजेंट के पास नहीं जाना है, आप लोग घर बैठे-बैठे सब कुछ कर पाएंगे। बस आपके पास ये जिस मोबाइल में आप लोग वीडियो देख रहे हैं ना, ये मोबाइल तो होना जरूरी है दोस्तों। अगर ये मोबाइल है तो आप लोग भी कर सकते हो। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। लाइक नहीं किया है तो सबसे पहले लाइक करिए और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले इस passport को बनवाते समय कुछ गलतियां लोग करते हैं जिनकी वजह से कुछ लोगों को ये passport नसीब नहीं होता है। पूरे जिंदगी भर तक वेट करते रह जाते हैं, उनको passport मिलता ही नहीं है। कुछ ऐसी गलतियां हैं। जैसे दोस्तों, कई बार होता यह है कि आप लोग कहीं जन सेवा केंद्र या साइबर कैफे से अपना passport apply करवाते हैं और अप्लाई करने वाला कुछ गलतियां कर देता है। जैसे आपके नाम में कुछ मिस्टेक कर दिया, आपके जन्मतिथि में कुछ मिस्टेक कर दिया, आपकी वाइफ के नेम में कुछ मिस्टेक कर दिया, आपके मम्मी का नाम ही गलत लिख दिया। तो इस वजह से दोस्तों आपको दिक्कत हो जाता है। आपका passport कभी-कभी बन भी जाता है लेकिन जिंदगी भर के लिए आपको प्रॉब्लम हो जाएगा। तो इसलिए यार दूसरे से क्यों रिक्वेस्ट करना, एक तो उसे पैसा भी ज्यादा देना है। आप लोग खुद से अप्लाई करो, खुद पे तो भरोसा रहेगा, आप लोग बढ़िया से मैच करा सकते हो। दोस्तों, एक बार मेरे एक दोस्त का passport मैंने online किया हुआ था। जब मैं passport ऑफिस पे गया तो वहां पे एक बंदे का तुरंत ही होल्ड हो गया। जैसे बेचारा अंदर गया, थोड़े टाइम बाद वो बाहर आ गया। तो हम पूछ रहे हैं, भाई आपका passport इशू हो गया क्या, आप इतनी जल्दी आ गए? तो बोल रहा है भैया मेरा passport होल्ड हो गया है, मैं बहुत दूर से आया हूँ। लगभग वो सत्तर किलोमीटर दूर से आया था। मैंने पूछा यार होल्ड क्यों हो गया? तो बोल रहा है कि जो उसकी मम्मी का नाम है उसका क्या किया था, मम्मी के नाम के जगह वाइफ का नाम डाल दिया था जिसने online किया था, और वाइफ के नाम के जगह मम्मी का नाम डाल दिया था। इसकी वजह से उसके passport को होल्ड कर दिया गया। तो दोस्तों ऐसे ऐसे कुछ लोग हैं कि मतलब online करते समय गलतियां कर देते हैं, वो तो गलती कर देगा, फंसेंगे आप। अब चलिए डॉक्यूमेंट्स की बात कर लेते हैं कि आखिर passport बनवाते समय डॉक्यूमेंट्स क्या-क्या होने चाहिए। तो आपके पास टोटल तीन डॉक्यूमेंट्स होने चाहिए। अगर ये तीन डॉक्यूमेंट्स आपके पास रहेंगे तो आपका passport श्योर शॉट है, होल्ड नहीं होगा, हंड्रेड परसेंट आपका इशू हो जाएगा, क्लियर हो जाएगा। पहला जो डॉक्यूमेंट्स है आपके पास आधार कार्ड होना चाहिए, दूसरा जो डॉक्यूमेंट है पैन कार्ड होना चाहिए, और तीसरा जो डॉक्यूमेंट है आपके बैंक का पासबुक होना चाहिए। ये तीनों डॉक्यूमेंट होना चाहिए उन लोगों के लिए जो लोग पढ़े लिखे नहीं हैं, अनपढ़ लोग हैं। लेकिन जो लोग पढ़े लिखे हैं उनके लिए एक डॉक्यूमेंट और बढ़ जाएगा, उनका टोटल चार डॉक्यूमेंट लगेगा। उनकी टेंथ की मार्कशीट लगेगी या ट्वेल्थ की, दोनों में से कोई एक मार्कशीट वो लगा देंगे। उनका ई सी एन आर पासपोर्ट होता है, ठीक है। और जो ई सी आर पासपोर्ट होता है वो जो पढ़े लिखे नहीं है उनके लिए बन, बनाया जाता है। तो उनमें टेंथ का मार्कशीट या ट्वेल्थ का मार्कशीट जब पढ़े ही नहीं है तो रहेगा कहाँ से, तो लगता ही नहीं है, ठीक है। सेवन्थ पास और लेस पे बनाया जाता है। तो दोस्तों और पैसे की बात कर लें तो मात्र आपके पंद्रह सौ रुपये आपके अकाउंट से काटे जाएंगे, बस यही चार्ज लगेगा और आपका कुछ भी चार्ज नहीं लगेगा, ना ही पासपोर्ट ऑफिस के अंदर ना ही बाहर, कहीं कोई चार्ज अब नहीं लगेगा, बस इतना ही चार्ज लगेगा। तो दोस्तों अब चलिए आपको बता देते हैं online अप्लाई कैसे करना है। तो चलिए अब आपको अप्लाई करने का तरीका बताते हैं।
दोस्तों अगर आप लोग मोबाइल से अप्लाई कर रहे हैं तो आप लोग अपने मोबाइल फ़ोन का क्रोम ब्राउज़र को ही ओपन करिएगा, गूगल सर्च करके ओपन कर लीजिएगा। फिर आपको सर्च बार में सर्च करना है पासपोर्ट सेवा। चलिए यहाँ पे सर्च करते हैं पासपोर्ट सेवा। जैसे ही सर्च करेंगे सबसे ऊपर passport Seva dot G O V dot in की वेबसाइट आ जाएगी। इस वेबसाइट पे क्लिक करके आपको वेबसाइट को ओपन कर लेना है। वेबसाइट ओपन होने के बाद यहाँ पे इस टाइप का ऑप्शन आएगा, काट देना है। और यहाँ पे देखिए सबसे पहले आपको इसमें लॉगिन करना होगा। अगर आपके पास लॉगिन आईडी और पासवर्ड नहीं है तो आप लोग इस वीडियो के नीचे कमेंट करके बताइएगा, मैं आपको एक लिंक दे दूंगा जिसके द्वारा आप लोग सिंपल इसके अंदर अपना नया अकाउंट बना पाएंगे। तो चलिए यहाँ पे हम लॉगिन आईडी और पासवर्ड डाल के यहाँ पे देखिए हमने दोनों फिलअप कर दिया है। कैप्चर कोड डाल के सिंपल लॉगिन कर लेते हैं। लॉगिन करने के बाद ही हम लोग अप्लाई कर पाएंगे दोस्तों। तो अगर आपके पास यूज़र आईडी पासवर्ड नहीं है तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, मैं बता दूंगा किस तरीके से आपको इसमें लॉगिन करना है। तो देखिए अब ये सक्सेसफुली लॉगिन हो गया है। अब यहाँ पे हमें पासपोर्ट अप्लाई करने के लिए क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे देखिए सबसे पहले <clears throat> सबसे दूसरे नंबर पे आइए। चलिए दूसरे नंबर पे देखिए यहाँ पे apply for fresh passport and reissue passport, तो इसके ऊपर आपको कर देना है एक बार क्लिक। क्लिक करेंगे उसके बाद से देखिए इस टाइप का इंटरफेस नज़र आएगा। तो यहाँ पे आपको सबसे नीचे क्लिक करना है। यहाँ पे देखिए click here to fill the application form, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। अब यहाँ पे देखिए सबसे पहले आपको यहाँ पे दोस्तों अप्लाइंग फॉर वाले ऑप्शन में यहाँ पे सबसे पहले फ्रेश पासपोर्ट को आपको सेलेक्ट कर लेना है।
टाइप ऑफ एप्लीकेशन में आपको नॉर्मल सेलेक्ट करना है। यहाँ पे बुकलेट टाइप में आपको 36 पेज पेजेस को सेलेक्ट करके नेक्स्ट कर देना है। देखिए जिस तरीके से मैं अप्लाई कर रहा हूँ सेम टू सेम इसी तरीके से आप लोग देख करके अप्लाई कर सकते हैं। तो देखिए हमने नेक्स्ट कर दिया, तो यहाँ पे अगला ऑप्शन खुल करके आ गया अप्लीकेशन डिटेल्स का, अप्लीकेंट डिटेल्स का, सॉरी दोस्तों। यहाँ पे देखिए आपको अपना फर्स्ट नेम, इसके अंदर अगर आपका लास्ट नेम सर नेम है तो डाल दीजिए, मेल फीमेल जो भी है यहाँ पे आप लोग सेलेक्ट कर लीजिएगा। चलिए अब यहाँ पे देखिए यहाँ पे आपको नो कर देना है। यहाँ पे पूछ रहा है कि, कि आप किसी और नाम से जाने जाते हैं, आपने कभी अपना नाम चेंज किया है तो इसे भी नो कर देना है। इसमें आपको अपना डेट ऑफ बर्थ डाल देना है। यहाँ पे देखिए पूछ रहा है आप लोग इंडिया के बाहर के रहने वाले हैं तो यहाँ पे नो ही रहने देना है। पैलेस ऑफ बर्थ में आप लोग अपने ज़िले का नाम इसके अंदर एंटर कर दीजिएगा। उसके बाद से स्टेट, स्टेट आप लोग भारत के जिस भी राज्य के रहने वाले हैं अपने राज्य को यहाँ से सेलेक्ट कर लीजिएगा। सभी राज्य का जो पासपोर्ट अप्लाई करने का तरीका है सेम टू सेम है। उसके बाद से आपको अपने ज़िले को सेलेक्ट कर लेना है। अपना ज़िला सेलेक्ट करने के बाद मैरिटल स्टेटस में अगर आप विधवा हैं तो यहाँ पे विडो वाले ऑप्शन को सेलेक्ट कर लीजिएगा। और अगर तलाक हो गई है तो डिवोर्स को, अगर सिंगल है तो सिंगल, शादी हो गई है तो मैरिड वाले ऑप्शन को सेलेक्ट कर लीजिएगा। यहाँ पे देखिए अगर आप लोग सिंगल हैं तो सिंगल ही सेलेक्ट करिएगा, शादी हो गई है तो मैरिड, ठीक। यहाँ पे सिटीजनशिप ऑफ इंडिया में आपको बर्थ ही रहने देना है। यहाँ पे आपको अपने पैन कार्ड का नंबर एंटर कर देना है। वोटर आईडी को आप लोग लोगों को छोड़ देना है, वोटर आईडी ज़रूरी नहीं है। एम्प्लॉयमेंट टाइप में आप लोग सेल्फ एम्प्लॉयड को ही सेलेक्ट करिएगा। चलिए यहाँ पे हम सेल्फ एम्प्लॉयड सेलेक्ट कर लेते हैं। अब यहाँ पे देखिए आपसे अगर आप लोग माइनर हैं तो यस, माइनर नहीं है तो यहाँ पे नो को सेलेक्ट कर दीजिए। एजुकेशन क्वालिफिकेशन में आप लोग पढ़े लिखे हैं तो यहाँ पे देखिए tenth, tenth pass and above को सेलेक्ट करिएगा। अगर पढ़े लिखे हैं तो, तो इस कंडीशन में ई सी एन आर पासपोर्ट बनेगा। पढ़े लिखे नहीं हैं तो सेवन्थ पास और लेस, यानी पढ़े लिखे नहीं हैं, सात के नीचे ही पढ़े लिखे हैं, इसलिए हमने सेवन्थ पास और लेस कर दिया। अगर यहाँ पे देखिए ऑटोमेटिक यहाँ पे देखिए नॉन ई सी आर कैटेगरी में यहाँ पे देखिए नो हम करेंगे तो हो जाएगा, लेकिन यहीं पे अगर टेंथ सेलेक्ट करेंगे तो ऑटोमेटिक ये यस हो जाएगा, ऑटोमेटिक यस करना पड़ेगा, ठीक। तो चलिए हमने यहाँ पे नो कर दिया। अब देखिए विजुअलिटी पे हम कुछ भी नहीं भरेंगे, लेकिन यहाँ पे देखिए आधार नंबर में आपको अपने आधार नंबर को एंटर कर देना है। आपका जो भी आधार नंबर है इसके अंदर एंटर कर दीजिएगा। आधार नंबर एंटर करने के बाद अब फिर आपको क्या करना है, इस बॉक्स पे टिक करना है और उसके बाद से सेव माई डिटेल्स पे कर देना है क्लिक। इस पे क्लिक करने से होगा ये कि आपका जो भी डिटेल्स है सारा डिटेल्स सेव हो जाएगा। अगर आपका फॉर्म भरते वक्त कट जाता है तो फिर से आप लोग वहीं से फॉर्म को भर पाएंगे, इसलिए हमने डिटेल को सेव कर दिया। आप सिंपल नेक्स्ट कर देते हैं। नेक्स्ट करने के बाद यहाँ पे देखिए फैमिली डिटेल्स आपसे पूछा जा रहा है, तो इसके अंदर आपको क्या करना है, इसके अंदर आपको अपने फैमिली का डिटेल्स एंटर करना है। जैसे यहाँ पे देखिए आप, जैसे इसके अंदर आपके पिताजी का फर्स्ट नेम और अगर पिताजी का लास्ट नेम है तो इसके अंदर, मम्मी जी का इसमें फर्स्ट नेम लास्ट नेम है तो इसके अंदर। बस इतना एंटर करने के बाद आपको फिर से सेव माई डिटेल्स पे कर देना है क्लिक। यहाँ पे देखिए लीगल गार्जियन नेम आपको छोड़ देना है, बस यही दोनों डिटेल्स फिलअप करना है। अगर यहाँ पे आप मैरिड हैं तो आपकी वाइफ का नाम यहाँ पे फिल करने का ऑप्शन आ जाएगा। अब सेव माई डिटेल्स करके हमें सिंपल नेक्स्ट कर देना है। अब हमने नेक्स्ट कर दिया तो यहाँ पे देखिए प्रेजेंट रेसिडेंटल एड्रेस यहाँ पे पूछ रहा है, तो यहाँ पे आपको नो ही रहने देना है। और इसके अंदर आपको अपने हाउस नंबर या स्ट्रीट नेम को इसके अंदर आपको एंटर कर देना है, ठीक है। यहाँ पे देखिए पूछा जा रहा है, इसके अंदर एंटर कर दीजिएगा। फिर इसके अंदर आप लोग अपने गांव का नाम या अपने सिटी का नाम इसके अंदर एंटर करिएगा। अपने स्टेट को यहाँ से सेलेक्ट कर लीजिएगा, जिस भी राज्य के हैं सेलेक्ट कर लीजिएगा। उसके बाद से अपने डिस्ट्रिक्ट को, अपने ज़िले को यहाँ से सेलेक्ट कर लेना है। चलिए यहाँ पे ज़िला भी सेलेक्ट कर लेते हैं। फिर यहाँ पे देखिए जैसे ही सेलेक्ट हो जाएगा उसके बाद से आपको अपने पुलिस स्टेशन को सेलेक्ट कर लेना है। आपका जो भी पुलिस स्टेशन पड़ेगा सेलेक्ट कर लीजिएगा। इसके अंदर आपको अपने पिन कोड को एंटर कर देना है। इसके अंदर आपको अपना मोबाइल नंबर एंटर करना है। टेलीफोन नंबर छोड़ दीजिएगा। ईमेल आईडी में ईमेल आईडी ज़रूरी है, ईमेल आईडी डाल दीजिएगा। और यहाँ पे देखिए आपको यस कर देना है। पूछ रहा है आपका जो परमानेंट एड्रेस है वो सेम टू सेम है, तो यहाँ पर आपको यस कर देना है। तो यस करेंगे तो एक बॉक्स और आ जाएगा यस करने के लिए प्रेजेंट एड्रेस का, तो इसे भी आपको यस कर देना है। दोनों आपका एड्रेस सेम टू सेम है तो यहाँ पे आप यस कर दीजिएगा। तो चलिए यहाँ पे इसको भी यस कर देते हैं और उसके बाद से सेव माई डिटेल्स पे करना है क्लिक और फिर आपको क्या करना है, नेक्स्ट कर देना है। चलिए डिटेल्स सेव हो गया, नेक्स्ट कर देते हैं। नेक्स्ट करने के बाद देखिए इमरजेंसी कॉन्टैक्ट यहाँ से पूछा जा रहा है, तो यहाँ पे देखिए आपको क्या करना है, पहले अपना पूरा नाम इसके अंदर एंटर करना है। उसके बाद से इसी के अंदर आपको अपना पूरा एड्रेस भी एंटर कर देना है। पूरा एड्रेस नहीं, जैसे अगर आप लोग गांव के रहने वाले हैं जिस गांव में, उस गांव का नाम एंटर कर देना है, या फिर अपने सिटी का नाम, अपना नाम और सिटी का नाम। उसके बाद से इसके अंदर आपको अपना mobile number, telephone, email ID छोड़ दीजिएगा। फिर से सेव माई डिटेल्स करिएगा और उसके बाद से नेक्स्ट कर दीजिएगा। अब यहाँ पे देखिए ये वाला जो स्टेप है इसको तब फिलअप करना होता है जैसे आपका पासपोर्ट अगर कहीं गायब हो गया या फिर आप लोग पासपोर्ट को री इशू कर रहे हैं तो उस कंडीशन में आपको इसको फिलअप करना पड़ेगा। आप लोग बिना पढ़े पहले वाला नो है तो नो ही रहने देना है। अगर आप लोग नया बना रहे हैं तो यहाँ पे पहले वाला नो है, यहाँ पे पूछ रहा है आपका पासपोर्ट कभी होल्ड हुआ है या नहीं हुआ है, तो यहाँ पे नो ही रहने देना है। और यहाँ पे देखिए अब दूसरे वाले पे आते हैं, यहाँ पे पूछ रहा है कि पहले वाला जो पासपोर्ट है उसका डिटेल्स है या नहीं है, तो यहाँ पे आपको क्या करना है, आपको नो कर देना है, डिटेल्स not available, ठीक है। डिटेल्स अवेलेबल नहीं करना है आपको, डिटेल्स not available. तो चलिए यहाँ पे डिटेल्स not available कर देते हैं।
यहाँ पे देखिए कभी भी हमें पासपोर्ट इशू ही नहीं हुआ है तो हम क्या डिटेल्स अवेलेबल करेंगे। यहाँ पे पूछ रहा है कि आपने कभी पासपोर्ट अप्लाई किया है बट उसे इशू नहीं किया गया है, तो यहाँ पर आपको क्या करना है, नो कर देना है। इन तीनों को आपको नो ही करके आपको फिर से सेव my details पे करना है क्लिक और नेक्स्ट कर देना है। चलिए नेक्स्ट कर देते हैं। अब यहाँ पे देखिए अगर आप लोग अपना टाइम बचाना चाहते हैं बिना परेशान हुए तो सभी को नो कर दीजिए, क्योंकि हमने पहले से पढ़ा हुआ है। आप लोग चाहें तो एक एक करके पढ़ लीजिएगा। चलिए हमने पहले से मैं बहुत बार पढ़ चुका हूँ तो इसलिए मैं सभी को नो कर देता हूँ। आप भी टाइम बचाने के लिए सबको नो कर दीजिएगा। चलिए जल्दी जल्दी से हम नो कर देते हैं। उसके बाद से यहाँ पे डिटेल्स सेव माई डिटेल्स करेंगे और यहाँ पे नेक्स्ट कर देंगे। फिर अगला स्टेप खुलेगा। तो इस स्टेप में आपके पासपोर्ट का डेमो दिखाया जाएगा। आपको क्या करना है, अच्छे से अपने पासपोर्ट का जो डेमो है देख लेना है कि कुछ गलत तो नहीं हुआ है। अगर कुछ गलत है तो आप लोग बैक करके फिर से सुधार कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे बढ़िया से आप लोग सब कुछ मैच करा लीजिएगा। अगर आपका सब कुछ सही है, यहाँ पे जो इंपॉर्टेंट डिटेल्स है यहाँ पे आपको दिखाया जाता है, सब कुछ सही है तो चेक करने के बाद आपको नेक्स्ट कर देना है। हमने मैच करा लिया, हमारा सब कुछ सही है। चलिए नेक्स्ट करते हैं। अब यहाँ पे देखिए आपसे सेल्फ डिक्लेरेशन में देखिए यहाँ पे प्रूफ ऑफ बर्थ मांग रहा है। तो यहाँ पे क्या करना है, प्रूफ ऑफ बर्थ और एक प्रूफ ऑफ एड्रेस, तो इन दो प्रूफ को आपको सेलेक्ट करना पड़ेगा कि आप कौन-कौन सा यहाँ पे डॉक्यूमेंट्स अटैच कर रहे हैं। तो प्रूफ ऑफ बर्थ में मैं यहाँ पे क्लिक करूँगा और इसमें पैन कार्ड को सेलेक्ट कर दूंगा। तो यहाँ पे पैन कार्ड हम पहले सर्च कर लेते हैं, पैन कार्ड है कहाँ पे। पहले वाले में पैन कार्ड सेलेक्ट करेंगे। यहाँ पे देखिए ये रहा PAN card issued by income tax department. तो चलिए इसको हम सेलेक्ट कर लेते हैं। यहाँ पे देखिए सेलेक्ट हो गया। अब दूसरा वाला जो है आधार कार्ड हमें सेलेक्ट करना है। यहाँ पे देखिए प्रेजेंट रेसिडेंटल एड्रेस में चलिए क्लिक करते हैं। यहाँ पे देखिए आधार कार्ड सबसे ऊपर था, हमने दोनों को सेलेक्ट कर दिया। अब क्या करना है, यहाँ पे सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे देखिए पैलेस में आपको अपने डिस्ट्रिक्ट का नाम एंटर कर देना। आप लोग जिस भी ज़िले के रहने वाले हैं, यहाँ इस बो इस वाले बॉक्स पे आपको एग्री करके सेव माई डिटेल्स पे कर देना है क्लिक। क्लिक करने के बाद देखिए अब अपने फॉर्म को पहले यहाँ पे देखिए प्रीव्यू एप्लीकेशन फॉर्म पे करना है क्लिक। अब दोस्तों बिल्कुल आंखें खोल करके ध्यान दीजिएगा, प्रीव्यू में आपको जो भी दिखाया जाएगा ना, आपने अभी तक जितने भी चीज़ को फिलअप किया है वहाँ पे एक जगह पे आपको यहाँ पे दिखाया जाएगा। आप लोग अच्छे से मैच कराइएगा, बढ़िया से आंखें और दिमाग दोनों खोल करके मैच करा लीजिएगा। यहाँ पे अगर कुछ मिस्टेक हो गया ना भाई तो फिर कुछ भी नहीं होने वाला है। आप लोग बढ़िया से मैच करा करके उसे कट कर दीजिएगा। अगर सब कुछ सही है तो यहाँ पे सबमिट फॉर्म पे करिएगा क्लिक, उसके बाद से आपका फॉर्म सबमिट हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, अपॉइंटमेंट बुक करना है। तो अपॉइंटमेंट बुक करने के लिए देखिए पहले पेमेंट करना है, तो पे एंड शेड्यूल अपॉइंटमेंट पे करना है क्लिक। अब यहाँ पे देखिए online वाले ऑप्शन को यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है आपको, उसके बाद से नेक्स्ट करना है। अब फिर से यहाँ पे आपको नेक्स्ट कर देना है। अब आपको नीचे आना है, यहाँ पे आप लोग अपने लोकेशन को सेलेक्ट करिएगा जहाँ पर आप लोग अपॉइंटमेंट लेना चाहते हैं। तो हम यहाँ गोरखपुर में लेना चाहते हैं तो इसलिए हमने गोरखपुर को सेलेक्ट कर दिया है। अब इस कैप्चा कोड को सेम टू सेम इसके अंदर फिलअप कर देते हैं। चलिए N P Y seven B, अब यहाँ पे नेक्स्ट कर देते हैं। नेक्स्ट करने के बाद यहाँ पे देखिए आपको कैलेंडर वाले ऑप्शन पे करना है क्लिक। यहाँ पे देखिए सबसे पहले यहाँ पे जो डेट दिखाया जा रहा है यहाँ पे दिखाया जा रहा है, देखिए कल का जो डेट है शो हो रहा है। तो आप लोग कल का डेट बुक करना चाहते हैं तो सिंपल यहाँ पे देखिए जो भी डेट बुक करना चाहते हैं तो यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हैं मैनुअली। कैलेंडर पे क्लिक करके हम कल का ही डेट बुक कर रहे हैं। पे एंड बुक अपॉइंटमेंट पे क्लिक करते हैं और ओके करते हैं। ओके करने के बाद दोस्तों देखिए यहाँ पे पेमेंट गेटवे पे लेकर के आ गया। नेट बैंकिंग से पेमेंट करना चाहते हैं तो यहाँ से करिएगा, और कार्ड से पेमेंट करना चाहते हैं तो यहाँ से कर सकते हैं, यूपीआई से करना चाहते हैं तो यहाँ से कर सकते हैं। तो फिलहाल हम यूपीआई से पेमेंट करने वाले हैं। हमने यूपीआई वाले ऑप्शन को सेलेक्ट कर दिया। अब बार कोड से हमें पेमेंट करना है तो क्यूआर कोड वालों को सेलेक्ट करके जैसे ही सेलेक्ट हमने किया, यहाँ पे देखिए एक क्यूआर कोड शो हो गया। तो हमें क्या करना है, इसी क्यूआर कोड पर स्कैन करके पेमेंट कर देना है। हमने पेमेंट कर दिया, थोड़ा समय आपको वेट करना है, आपको कुछ भी छेड़छाड़ नहीं करना है। यहाँ पे कोई भी चीज़ कट मत करिएगा। देखिए हमारा यहाँ पे ट्रांजैक्शन स्टेटस यहाँ पे सक्सेस बता रहा है। चलिए ओके करते हैं। चलिए यहाँ पे हम ओके कर देते हैं। तो यहाँ पे देखिए पेमेंट हमारा कंप्लीट हो गया है, लेकिन थोड़ा टाइम अभी वेट कर लेते हैं, अभी रीडायरेक्ट करके ले करके जाएगा। देखिए रीडायरेक्ट कर रहा है अभी। यहाँ पे ध्यान दीजिएगा दोस्तों, आप लोग कुछ भी छेड़छाड़ मत करिएगा, आपका इंटरनेट कनेक्शन बिल्कुल सही होना चाहिए, नहीं तो यहाँ से कट जाएगा। इससे बढ़िया हम लोग अपने कनेक्शन को ठीक रखें। तो अभी देखिए अभी ये आगे लेकर के जाएगा और ये डायरेक्ट हमारा जो अपॉइंटमेंट है बुक हो जाएगा। देखिए हमारा अपॉइंटमेंट सक्सेसफुली बुक हो गया है। अब यहाँ पे देखिए बता रहा है कि आपके मोबाइल नंबर पे एक मैसेज भी चला गया है कि आपका अपॉइंटमेंट सक्सेसफुली बुक हो गया है। अब आपको क्या करना है, अपॉइंटमेंट तो बुक हो गया, अब आपको अपने रिसिप्ट को डाउनलोड करना है। तो यहाँ पे प्रिंट एप्लीकेशन रिसिप्ट पे करना है क्लिक और आपको आना है नीचे। यहाँ पे देखिए फिर से प्रिंट एप्लीकेशन रिसिप्ट का ऑप्शन है, ओके कर देना है। जैसे ही ओके करेंगे आपका यहाँ पे अपॉइंटमेंट जो रिसिप्ट है यहाँ पे नज़र आ रहा है। आपको इस रिसिप्ट का प्रिंट आउट, आधार कार्ड की फ़ोटोकॉपी, पैन कार्ड की फ़ोटोकॉपी, बैंक के पासबुक की फ़ोटोकॉपी और साथ में ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स लेना है फ़ोटोकॉपी। और इस वाले फॉर्म के नीचे आपको सिग्नेचर कर लेना है। अपना सिग्नेचर करने के बाद आपको पासपोर्ट सेवा ऑफिस के अंदर जाना है। वहाँ पे आपका पूरा काम 100% अच्छे तरीके से क्लियर हो जाएगा। आपको कुछ भी नहीं करना है। आपका पासपोर्ट बन के 20 दिन में आपके घर।